Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं निफ्टी के बारे में। निफ्टी के निफ्टी को लेकर मैं ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस बना चुका हूं पहले भी, और 18,000 का जो इनिशियल अपना टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से टारगेट निकल कर आता है वो अभी तक का इंटैक्ट है। टाइम टू टाइम चीज़ें नीचे आती हैं लेकिन फिर से ऊपर चली जाती हैं, तो अभी भी वापस से फिर से एक ऐसा टेक्निकल चार्ट पैटर्न यहाँ पर बनता है जो साफ साफ ये चीज़ बताता है कि अभी यहाँ से अपमूव लगातार ऊपर चलती रहेगी, ऐसा टेक्निकली लगता है। लेकिन जब मैं इस तरह की बातें करता हूं तो एक बात जरूर ध्यान में रखने वाली है कि यहां पर मेरी किसी भी तरह की आपको रिकमेंडेशन नहीं है। जो कुछ करना है आपने अपने हिसाब से करना है, मेरे हिसाब से तो यहाँ पर सिर्फ सीखना है, और सीखकर जब हम बातों मीन्स एनालाइज करके अच्छे से समझ के जब हम ट्रेड लेते हैं तो उसमें कॉन्फिडेंस होता है। और सीखने के लिए मैं हमेशा एक चीज कहता हूं कि नोट्स बनाते रहो, पूरी वीडियोस को ध्यान से सुनो, मैं क्या-क्या बोल रहा हूं उस चीज को सुनकर ध्यान से समझकर नोट्स बनाओ, वापस से उनको रिपीट करो, और चीजें समझ में नहीं आए तो दोबारा से एक बार वीडियो देख लो। तो आगे चलते हैं, और आगे चलते हुए एक बार मैं सबसे पहले ओवरऑल यहाँ पर एक बात बताना चाहता हूं। जब भी इस तरह का मार्केट में बड़ा सा क्रैश आता है, जैसे यहाँ पर 12,300 से 12,400 से मार्केट क्रैश होकर काफी नीचे यहां पर आ गई थी, और जो इसने लो बनाया था पेंडेमिक के दौरान वो 7500 का था, तो ये एक बहुत बड़ा फॉल था। और ये इतना बड़ा फॉल था कि जो इसने लो बनाया था वहां से लेकर ऑल टाइम हाई तक वापस जाने में इसको 65% ऊपर जाना था। तो ये एक सिग्निफिकेंट फॉल होता है जो एक्चुअली 10 इयर्स में एक बार के आसपास ही आता है। तो लेकिन अच्छी बात क्या है कि जब भी इस तरह के नीचे फॉल आते हैं तो फॉल आते हैं लेकिन नीचे रुकते नहीं हैं। तो ये चीज मैं हमेशा कहता हूं कि मार्केट को नीचे लाया जा सकता है लेकिन नीचे रोका नहीं जा सकता, क्योंकि जिन लोगों के हाथ में मार्केट को ऊपर या नीचे ले जाना होता है उनके फेवर में मार्केट ऊपर रहेगी, तभी वो चीज मीन्स मार्केट का ऊपर रहना ही उनके फेवर में रहता है। तो वो मार्केट को नीचे जरूर लेकर आते हैं माल सस्ता खरीदने के लिए, लेकिन साथ के साथ उसको ऊपर जरूर लेकर जाते हैं, क्योंकि ऊपर रखने में ही उन लोगों का फायदा है जिनके हाथ में मार्केट को ऊपर या नीचे ले जाना होता है। एक और बात की जब इस तरह के क्रैश आते हैं उसके बाद में मार्केट लाइफ टाइम हाई पर वहां जाकर रुकती नहीं है, जनरली उससे काफी ऊपर चली जाती है। The same thing is happening now. और इन सब चीजों को ध्यान में रखते ही 18,000 का अपना टारगेट आया था। आप यूट्यूब पर अगर सर्च करेंगे निफ्टी 18,000 vivek singhal करके तो वो वीडियो भी निकल कर आ जाएगी। और यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब से मार्केट चली है, जब से इसने नीचे से हाई बनाने शुरू किए हैं, उसके बाद से जितने भी लो बने हैं वो हायर लोज बने हैं, इसको डाउ थियरी कहते हैं। और एक बार भी ऐसा नहीं हुआ जब सिग्निफिकेंटली सपोर्ट टूटी हो, लगातार जितनी बार भी यहाँ पर मार्केट वापस से कंसोलिडेट होकर नीचे आई है, उसके बाद में लगातार इसने हायर लोज बनाए हैं और ये हायर लोज एक्चुअल में इसी चीज को यहाँ पर इंडिकेट करते हैं कि अभी मार्केट में बहुत दम है। यहाँ पर अगर देखें तो एक बार ये थोड़ा सा यहाँ पर कोशिश की थी इस लो को नीचे की तरफ ब्रेक करने की, लेकिन ब्रेक हुआ, ये फॉल्स ब्रेकआउट था नीचे की तरफ को, जिसको बेसिकली स्टॉप लॉस फिशिंग भी कहते हैं, मीन्स नीचे आया और सारा माल भर के ले गए। तो यहाँ पर इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि अगर नीचे क्लोज भी हो तो फॉलो ऑन यहाँ पर सेलिंग प्रेशर आना चाहिए। अगर नीचे ब्रेक होने के बाद में, क्लोज होने के बाद में फॉलो ऑन सेलिंग प्रेशर नहीं आता है तो इसका मतलब ये है कि ये फेक था और यहाँ पर ट्रैप किया गया रिटेलर्स को कि मार्केट और नीचे चली जाएगी और नीचे चली जाएगी और मार्केट और नीचे नहीं गई एंड फाइनली ऊपर जाना शुरू कर दिया। तो ये भी एक स्ट्रॉन्ग बेस बन गया। उसके बाद में जो करंट में यहाँ पर ये बेस बना है, ये बेस बेसिकली एक शेप में बना है और इस शेप का मैं अक्सर जिक्र करता रहता हूं, हमेशा इस चीज़ को समझाता रहता हूं कि ये भी एक कप विद हैंडल पैटर्न है, ये इसका कप है और ये इसका हैंडल है। और जब कप विद हैंडल पैटर्न बनता है और वो कंटिन्यूएशन में बने तो यहाँ पर इस चीज़ की पूरी प्रोबेबिलिटी होती है कि यहाँ से अब ये ब्रेकआउट देगा। उसका एक और रीज़न है कि आज जो क्लोजिंग हुई है वो हाईएस्ट एवर लेवल पर हुई है। जो क्लोज है यानी कि 15,879, आज तक इससे ऊपर कभी क्लोजिंग नहीं हुई। अगर हम क्लोजिंग वाला लेवल देखें, जो ये वाला लेवल है, अगर हम इसके ऊपर यहाँ पर मार्किंग कर लें तो मार्किंग से आप देखोगे कि ये हाईएस्ट लेवल पर यहाँ पर क्लोजिंग हुई है eighteen thousand, fifteen thousand eight hundred seventy nine. इससे पहले यहाँ पर ऊपर खुला, ऊपर खुला लेकिन नीचे आ गया, इससे यहाँ पर क्लोजिंग नहीं हुई, इससे ऊपर गया लेकिन वापस नीचे आकर बंद हुआ, यहाँ पर इसको टच किया नीचे आकर बंद हुआ और यहाँ पर भी ऊपर तक गया लेकिन नीचे आकर ही क्लोज हुआ। तो आज की जो क्लोजिंग है वो हाईएस्ट एवर क्लोजिंग है। और यहाँ पर टेक्निकली अगर हम इस कप विद हैंडल पैटर्न के बेस पर एक बार ऊपर का टारगेट निकाल लें तो नेक लाइन के ऊपर अगर इसको लगाते हैं तो यहाँ से फर्दर थ्री परसेंट के अपसाइड पोटेंशियल नजर आता है। 16,345 का यहाँ पर निफ्टी का टारगेट निकल कर आता है। और ऐसे में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है कि जब भी निफ्टी लाइफ टाइम हाई बना रही होती है उसके बाद में मिड कैप और स्मॉल कैप में रैली अक्सर आती है। तो जब यहां पर वापस से लाइफ टाइम हाई की तरफ निफ्टी जा रही है तो जो शेयर्स में mid cap small cap में यहां पर चार्ट पैटर्न्स बन रहे हैं तो वहां पर एक हाई प्रोबेबिलिटी बनती है कि वो शेयर्स यहां से ऊपर की तरफ चलना शुरू करेंगे। तो एक एक शेयर पर नजर दौड़ाना कि वो कौन से शेयर्स हो सकते हैं जो यहां पर इस तरीके से ब्रेकआउट के साथ चलना शुरू करेंगे। मैं यहां पर एक एग्जाम्पल आपको देना चाहूंगा जिसके बारे में हम कई बार बात कर चुके हैं और उसका नाम है एक्विटास होल्डिंग। क्योंकि यूट्यूब पर अगर आप जाओगे और एक्विटास vivek singhal करके सर्च, एक्विटास vivek करके भी सर्च करोगे तो ये वीडियो, यहाँ पर दो वीडियोस निकल कर आती हैं। एक है दिवाली गिफ्ट धन की बरसात, ये सेवन मंथ्स पहले बनाई थी, तब इसका प्राइस 49 होता था। उसके बाद में एक और वीडियोस बनाई थी, एक और वीडियो बनाई थी इसी को लेकर, तब भी इसका जिक्र हुआ था। तो सेवन मंथ्स पहले ये 49 के आसपास था और अगर हम आज इसका प्राइस देखें तो आज इस पे 20 परसेंट का अपर सर्किट लगा था, जो क्लोजिंग के टाइम पर क्योंकि एवरेजिंग होती है तो 18.19 परसेंट बढ़ के बंद हुआ, अदरवाइज इसमें अपर सर्किट था। और अपर सर्किट का बड़ा सिंपल सा रीजन था कि यहां पर एक कप विद हैंडल पैटर्न बना था, उसका जो टारगेट आता था 120 आता था और इसने इमीडिएटली यहां से सीधा सीधा इसको पिक कर लिया। हमने जो इसको जब वीडियो बनाई थी वो ये वाले लेवल्स थे 49.65 के आसपास। तो फोर्टीन थर्टीन नवंबर की वो बात थी, तब थर्टीन नवंबर को हमने वीडियो बनाई थी और थर्टीन नवंबर से लेकर अब तक यहाँ पर कितना इसमें ग्रोथ आ चुका है, 125 परसेंट का यहाँ से ग्रोथ आ चुका है 236 डेज में, यानी कि लेस देन एट मंथ्स में यहाँ पर 125 परसेंट का गेन आ चुका है। जब मैं कहता हूँ कि 40 परसेंट सीएजीआर निकालना मार्केट में कोई मुश्किल काम नहीं होता, सिर्फ हमें समझदारी से काम करना है। और इस तरह की वीडियोस जब मैं डिस्कस करता हूं तो एक और क्वेश्चन अक्सर आता है, vivek भाई अगर ये कंपनी इतनी ही अच्छी थी तो जब ये लाइफ टाइम हाई पर यहां ट्रेड कर रही थी 206 पर, तो ये 206 से 50 आई ही क्यों? तो वो क्वेश्चंस के देखो कोई आंसर नहीं है, उसको सिर्फ एक ही चाहिए। मैं उस तरह के क्वेश्चन पर सिर्फ एक ही बात कह सकता हूं कि पहले सीख लो, सीखने के बाद में आपके इन क्वेश्चंस के आंसर्स अपने आप आपको मिल जाएंगे, क्योंकि आप समझ जाओगे कि मार्केट ऊपर से नीचे इस तरह से क्यों जाती है। तो यहां पर इस चीज को समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अभी आज 20 परसेंट ये ऊपर चला गया और बिना किसी रीजन के, आपको ऐसा लगता है बिना किसी रीजन के, अदरवाइज यहां पर चार्ट पैटर्न भी है, फंडामेंटल्स भी हैं, टेक्निकल एनालिसिस भी है और बिजनेस एनालिसिस भी है। सारी एनालिसिस के बाद जब हम मार्केट में काम करते हैं ना तो चीजें बहुत अच्छी होती हैं। मैं हमेशा से कहता हूं सीख कर करो, चाहे यूट्यूब से यहां से सीख कर करो, चाहे मेरी पर्सनल क्लास में सीख कर करो। पर्सनल क्लास के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ है। नाइन्थ को नाइन्थ ऑफ जुलाई को फ्राइडे के दिन नया बैच स्टार्ट हो रहा है। अगर आपने ज्वाइन करना है तो फोन कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो। व्हाट्सएप पर रिप्लाई नहीं आया तो फोन कर लेना, क्योंकि समटाइम्स इतने व्हाट्सएप आते हैं कि सभी के रिप्लाई करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों का शेयर कर लेना और मजे करना। Thank you so much, have a nice day.